तो आज 20 किलो दूध की दो जो सुपर Murrah भैंसे हैं पशुपालक भाइयों के सामने लेकर के आए हैं। जिला Jhajjar का बेरी से सटा हुआ गांव है छेज, Achej Pahadipur के नाम से जो गांव है वो। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं संदीप और एक बार फिर से आप सबका बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने channel Viraj Dairy & Farming में। आशा करता हूं आप सब लोग ठीक ठाक होंगे, सुरक्षित होंगे। तो आज 20 किलो दूध की दो जो सुपर Murrah भैंसे हैं पशुपालक भाइयों के सामने लेकर के आए हैं। जिला Jhajjar का बेरी से सटा हुआ गांव है छेज, Achej Pahadipur के नाम से जो गांव है वो। और पीछे नरेश भाई हैं, आप यहाँ पे देखें, बिल्कुल युवा चेहरे, एक पेशे, एक अच्छे एथलीट भी रहे हैं और मैं कहूँगा एक अच्छे पशुपालक भी हैं। काफ़ी टाइम के बाद जो वीडियो है इनके फार्म से कवर कर रहे हैं। रेगुलर रूटीन से जो इनका ख़रीद बेच का, सेल परचेज का जो कामकाज है वो रहता है। तो आज दो पशुधन इन्हीं के फार्म से बिल्कुल near to calving, near to delivery, और दोनों की दूध की काफ़ी अच्छी रिपोर्ट, क्योंकि पिछले ब्यात में लेकर के आए थे दोनों की दोनों इनके घर पे इन्होंने पिछले जो लैक्टेशन है उसका दूध पी रखा है, तो इसलिए जो रिपोर्ट है वो बिल्कुल खरी और सुस्पष्ट जो जानकारी है वो देंगे। सीधा लेकर के चलते हैं नरेश सर के पास, जाने डिटेल्स। नमस्कार नरेश सर, कैसे हो जी?
नमस्कार भाई साहब संदीप।
ठीक हो?
बढ़िया भाई साहब।
आ, काफ़ी दिन के बाद वीडियो आपके फार्म से कवर करा रहे हो, बीच में कहाँ गायब हो गए थे?
भाई साहब ऐसे ही सेल हो जाती थी अपनी यहाँ।
अच्छा, लोकल में ही चल रहा है अपना, ठीक चल रहा है अपना काम जी।
हाँ लोकल में ही हो जाती। हाँ बढ़िया दाल रोटी बढ़िया मालिक की दया।
बात करें कितना पशुधन अपने पास ऑल टाइम अवेलेबल रहता है अगर कोई भाई आए तो?
भाई दो तो पक्का रहते हैं।
दो भैंसे पक्का मिलेंगी ही मिलेंगी, ठीक है।
हाँ ताज़ा पशु।
तो आज दो भैंसे दिखा रहे हो अपने फार्म से, तो जिसके पास खड़े हो इसकी क्या कुछ जानकारी, क्या कुछ डिटेल्स?
हाँ। भाई ये तीसरे ब्यात में भी आएगी अभी।
तीसरे ब्यांत में, ठीक है।
हाँ।
कितना समय बचता है इसका?
हाँ इसका भाई दस दस रोज रह रहे।
दस दिन बचे हुए हैं।
हाँ।
तो क्या कुछ दूध की रिपोर्ट पिछले ब्यांत?
भाई उन्नीस किलो दूध काटती है नॉर्मल।
उन्नीस किलो दूध आपने देखा हुआ है, आपके पास निकाला हुआ है, ठीक है।
हाँ खुला। हमारे पास ही थी भाई। हाँ पिछले बात में हमने दुई थी अपने घर।
तो कितने टाइम इसको छोड़ा फिर आपने?
भाई दो महीने से।
दो महीने से इसको ड्राई किया, ठीक है।
बिल्कुल। हाँ चाट बंद करते हैं जब दूध से नाटती है।
अच्छा, तो बात करें आ, किसका, किससे प्रेग्नेंट है, डायरेक्ट मीटिंग है या सीमन?
हाँ चाट डालते रहो। भाई सरकारी सीमन दरबार।
सरकारी सीमन लगवाए थे।
हाँ।
देखिएगा जी, काफ़ी अच्छा पशुधन लेकर के आते हैं। पहले भी काफ़ी सारी वीडियोस इनके डेयरी फार्म से कवर करी हैं, कोई नामकरण नहीं है इस डेयरी फार्म का। नरेश रियल नेम है, पांडे के नाम से जानते हैं और इस इलाके में काफ़ी अच्छा काम कर रहे हैं पशुधन को लेकर के।
पलती जान लाग दो साल हो गए ब्याही ने नए दूध ना हो रही।
क्यों सारी जान लाल में सुई रखा रहे इसमें इसने खान नो ही रहे सारी जान।
दो साल हो गए ना पलती ने नए दूध ना हो रही।
ला एक मरा डब्बी डॉक्टर उस द्वारा फोन करो ही डॉक्टर साहब राम राम।
राम राम भाई, घने दिन में फोन मिलाया।
के फोन करया डॉक्टर साहब, या मैं दो साल पहले ब्याही दी नए दूध ना होती
इसने न्यूट्री डाइट ना खवाता।
ना डॉक्टर साहब न्यूट्री डाइट तो ना खवाई।
और बड़ी गलती कर रहा पहलवान, न्यूट्री डाइट खवा इसने,
फिर हो जाएगी डॉक्टर साहब।
नए दूध भी होगी, छोटे बच्चा न खवाओगे वे जल तौले तैयार होंगे।
ठीक है डॉक्टर साहब, आज ले आऊँ मैं पच्चीस किलो वाली बाल्टी न्यूट्री डाइट की। चल भगवान न्यूट्रिया डाइट ले आऊंगे। पशु चाहे छोटा हो या बड़ा हो, सभी पशुओं को न्यूट्री डाइट जरूर खिलाएं। न्यूट्री डाइट खिलाने से आपका पशु समय पर नए दूध होगा, बांझ नहीं होगा और छोटे पशु जल्दी तैयार होंगे।
थर्ड टाइमर बफलो आप सब पशुपालकों के बीच दस दिन का समय काविंग करने में बचता है। चेहरे मोरे की बनावट से लेकर के हाइट लेंथ, कदकाठी, पीठ, बॉडी वेट आप देखिएगा काफ़ी काफ़ी बेहतरीन। और अडर की सिलवटें मैं कहूँगा दस दिन में और भी अच्छा खासा जो लेवा है वो इसमें आपको देखने को मिलेगा। काफ़ी अच्छा पशुधन, तो जितना भी खरीद बेच का कामकाज करते हैं काफ़ी अच्छा पशुधन फील्ड से सेलेक्टेड घूम घूम करके लाते हैं कच्चे खुट्टे का, और वो हमारे पशुपालकों को देते हैं। तो दो महीने बता रहे हैं इसको ड्राई किया है और सरकारी सीमन यानी कि जो एच एल डी बी का सीमन है उससे इसको ज्ञापिन करा रखा है। पीठ बॉडी वेट आप देखिएगा, हाइट है वो एक मीडियम हाइट में जमता हुआ जो एक पूरा जो फिगर है मैं कहूँगा बॉडी स्ट्रक्चर है वो आप देख सकते हैं। काफ़ी अच्छा खासा, काफ़ी बेहतरीन और काफ़ी शानदार जो पशुधन है वो। तो नरेश भाई साहब, पिछले ब्यात का क्या बच्चा क्या था इसके नीचे?
भाई कटिया थी।
कटड़ी थी, तो वो अपने पास ही है?
हाँ अपने पास ही है, उसको नहीं बेचेंगे।
अपने पास ही है, उसको नहीं बेचोगे, ठीक है।
हाँ
तो वो किसकी थी या उसकी कोई जानकारी नहीं थी?
उसकी कोई जानकारी नहीं, पिछले बात में ले आए थे अब।
क्यों ले करके आए थे, ठीक है।
हाँ
आ, बात करें आज के दिन इसकी, इसका मोल भाव, इसकी कीमत
भाई इसके आज है एक लाख चालीस हजार रुपये।
एक लाख चालीस हजार रुपये जो कीमत है, कॉस्ट है वो।
हाँ
और मैं एक चीज़ आपसे जानना चाहूँगा, काफ़ी सारे भाई कहेंगे भी कि वीडियो के माध्यम से रेट ज़्यादा है, दूध आपने देखा हुआ है और बीस किलो दूध की भैंसों के क्या रेट है, आप तो पूरा दिन घूमते हो,
भाई साहब बिल्कुल, अब तो ये है ना नॉर्मल हो रहा है, बीस किलो दूध वाली भैंस मिलती ही नहीं मार्केट में, बहुत कम पशु हैं भाई साहब, पालते कम हैं।
मिलती नहीं है, ठीक है जी। तो आ, पूरा साल आपने दूध पिया, दो महीने इसको ड्राई किया, उन्नीस किलो दूध की जो आप रिपोर्ट बता रहे हो, लगातार कितने महीने इसने उन्नीस किलो दूध दिया?
बिल्कुल बिल्कुल नॉर्मल है भाई। इसने छः महीने की प्रेग्नेंट थी जब पंद्रह किलो दूध था।
पंद्रह किलो दूध छः महीने की जब गैप थी उस टाइम पे, तो दो महीने आपने इसको ड्राई किया है।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
और आप मेरे को एक बात और बता रहे थे कि दाना चारा हटा दो तो सूखती चली जाएगी।
सूखती है।
अच्छा, हम्म, कभी नहीं हटेगी उल्टी, ठीक है।
हाँ दाना डालते रहो तो कभी नहीं। हाँ, खाने में बहुत अच्छी है
तो एक चालीस जो आपने मोल भाव रखा है, इसमें कुछ मान सम्मान की गुंजाइश है?
भाई। न्यू तो होता है संदीप भाई।
अच्छा, ठीक है।
हाँ देंगे।
एक और पशुधन है सर आप ही के फार्म से, बता दीजिए क्या कुछ जानकारी है।
यो भी भाई तीसरी ब्यात की है।
तीसरे ब्यांत में, बहुत बढ़िया।
हाँ
कितना समय बचता है इसका?
भाई ये कभी भी ब्याह सकती है।
कभी भी। तो क्या कुछ दूध की रिपोर्ट?
ये भी उन्नीस किलो दूध की।
19 किलो दूध। ये भी आपके घर पे थी?
हाँ ये भी घर पे।
एक चीज़ यहाँ पे नोट करने के लायक है, अगर कोई व्यापारी होते या कोई पशुधन का ज़्यादा मैं कहूँगा तो मोरी वगैरह या इस तरह की चीज़ें देखिएगा आप, रेगुलर जो एक बेल में साधारण किसान के घर पे जो बेल है वो मिलेगी। और भाई का बिल्कुल नॉर्मल से नॉर्मल रेंज में मैं कहूँगा ख़रीद बेच का काम है। तो उसी खरीद बेच से जो पशुधन है वो आप सब पशुपालक भाइयों को दिखा रहे हैं। किसी तरह का कोई साजो श्रृंगार नहीं है। वीडियो आज 27 अक्टूबर को आ, शाम के समय साढ़े तीन बजे मैं कवर कर रहा हूँ। पशुधन आप देखिएगा, थर्ड लैक्टेशन में इसने काविंग करेगी। कितना समय बचता है इसका?
भाई दस की हो चुकी है संदीप।
दस आ, महीने पूरे हो चुके हैं, तो एनी टाइम काविंग कर सकती है।
हाँ पूरे हो सही भी कितना समय?
वैसे मेरे हिसाब से आ, एक से दो दिन अभी पशुधन और भी ले लेगा। अडर क्वालिटी आप देखिएगा, काफ़ी बेहतरीन पीठ बॉडी वेट है, बॉडी स्ट्रक्चर है, शक्ल सूरत चेहरे मोरे की जो बनावट है वो काफ़ी टाइम से इनके साथ जुड़े हुए हैं। पहले भी पशुपालकों को काफ़ी अच्छा पशुधन दिया है, वीडियो के माध्यम से लगा लो या फिर मैं कहूँगा नॉर्मल जो खरीद बेच का काम है इनका चलता रहता है। और थोड़ा करते हैं लेकिन साफ़ सुथरा करते हैं, किसी तरह की कोई गुंजाइश नहीं। तो सिंपल एक बेल में, लोहे की बेल आप देखें, उसमें पशुधन को बांधा हुआ है। फोर अडर से लेकर के आ, साइड से जो टिट स्पेसिंग है वो आप देख लो। पीठ बॉडी वेट काफ़ी बेहतरीन, और मैं कहूँगा पेल्विक बोन से अभी भी स्किन है वो लूज़ नहीं हुई है, तो हम कह सकते हैं कि एक से दो दिन का समय ले लेगी। वैसे टाइम इसका कंप्लीट हो चुका है। तो ये किससे ज्ञापन कराइए भाई साहब?
भाई ये भी सरकारी सिमन से ही।
गवर्नमेंट सीमन से, ठीक है।
बिल्कुल आप दूसरी सी दरबार।
तो पिछले ब्यात का इसका बच्चा
बच्चा इसका कटड़ी हमारे पास ही है वो भी।
आपके पास ही है, इसकी भी कटड़ी है, ठीक है।
हाँ
तो ये देखिएगा अडर क्वालिटी धीरे धीरे करके जो सिलवटे हैं खुल रही हैं, और भी अच्छा खासा लेवा एक से दो दिन में। का, काफ़ी सारे पशु, काफ़ी पशुधन ऐसा भी होता है कि आ, जब बिल्कुल नियर टू काविंग या फिर काविंग के समय पे जो अडर है उसको खोलती है, तो थन वगैरह आप देख लो, डेवलप्ड जो थनों के कूप हैं वो, चेहरे मोरे की बनावट है वो। बात करें नरेश भाई साहब, इसकी कीमत मोल भाव
इसके एक लाख चालीस हज़ार रुपये।
एक लाख चालीस हज़ार रुपये इसके भी। तो दोनों के आपने सेम दूध है तो रेट भी सेम ही रहेगा।
सेम ही सेम रेट, दोनों दूध वाले हैं।
अच्छा ठीक है।
हाँ बढ़िया डंगर है भाई।
क्या कुछ संपर्क सूत्र हैं आपके?
भाई मेरा अठासी तेरह बानवे इक्यानवे बानवे
अट्ठासी तेरह बानवे इक्यानवे बानवे। और मैं कहूँगा गांव है आपका छेज पहाड़ीपुर के नाम से।
छेज पहाड़ीपुर।
ये कौन से वाले रूट पे पड़ता है?
ये भाई छचकवास से दो किलोमीटर।
छुच्छकवा से दो किलोमीटर अपोजिट रूट है, वहाँ पे पलड़ा गांव के नज़दीक, किसी से भी पूछ सकते हैं, है ना?
हाँ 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 किसी से भी पूछ सकते।
ठीक है। रही बात रेगुलर रूटीन में जो आपका खरीद बेच का रहता है, किस तरह की भैंसें अपने पास, ताज़ा, गाभिन, बाखड़ी, किस तरह की?
बिल्कुल। भाई ताज़ा रखते हैं। क्या?
सारी ताज़ा।
हाँ क्या बन भी आ जाता है पशु पर आता है बढ़िया, साफ सुथरा लेते हैं संदीप, थोड़ा बेचते हैं कम, बढ़िया बेचते हैं।
अच्छा ठीक है, साफ सुथरा पशुधन लेते हैं। जी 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 जी। तो देखिएगा काफ़ी अच्छी दोनों भैंसे, थोड़ा करते हैं, साफ सुथरा करते हैं।
और एक मिलनसार स्वभाव के भाई हैं हमारे, कभी कोई गुंजाइश नहीं मिलेगी, हमेशा मुस्कुराते रहते हैं। नरेश भाई एक बार हंस के दिखा दो, ये देख लो, अच्छी खासी स्माइल है और बिल्कुल साफ मन के, साफ छवि के भाई हैं।
भाई संदीप मुस्कुराने कुछ है और क्या जिंदगी में, ऐसे ही चलता रहे।
बिल्कुल सही बात है भाई साहब। तो दो पशुधन मैंने भाई के फार्म से आपको दिखाए, जो कॉन्टैक्ट डिटेल्स हैं वो रेगुलरली हमारी स्क्रीन पे चल रही हैं, आप इनसे संपर्क करें। आज की वीडियो थी Distt. Jhajjar से, उम्मीद करूंगा वीडियो आपको जरूर पसंद आएगी। जल्द ही मिलेंगे फिर किसी नए पशुपालक के घर या किसी बड़े डेयरी फार्म पर। तब तक के लिए आप सबको मेरा नमस्कार, धन्यवाद। जय जवान, जय किसान।